हिंदी साहित्य मात्र एक विषय नहीं है, बल्कि यह उस वृक्ष के समान है जिसकी हर एक शाखा का अपना विशेष महत्व होता है। यदि हम आदिकाल को देखें, इस साहित्य रूपी वृक्ष की जो हर एक शाखा को अगर हम देखें, इसके आदिकाल को देखें, तो ये आदिकाल जहाँ से हिंदी भाषा और साहित्य का नव अंकुर फूटा है, उसका तना स्वर्णिम आभा सा चमक रहा है। उसकी अग्र शाखा जिसको हम रीतिकाल कहेंगे, ये रीतिकाल जहाँ साहित्य शास्त्र, रीति निरूपण, लक्षण ग्रंथों की भरमार है। उसी प्रकार आधुनिक काल, आधुनिक काल में नवीन विचारधाराओं, खड़ी बोली, राष्ट्र प्रेम, मानवतावाद की नव कपोलें फूट रही हैं, जहाँ से हमें पुनर्जागरण की मशाल थामे भारतेंदु हरिश्चंद्र मिलते हैं, जागरण सुधार के बीज बोते महावीर प्रसाद द्विवेदी मिलते हैं, प्रकृति, प्रेम, रहस्यात्मकता की स्वच्छंदवादी छाया से मन को शीतलता प्रदान करने वाले निराला पंत महादेवी प्रसाद मिलते हैं, नवीन प्रगति व प्रयोग करते अज्ञेय मिलते हैं। इसी प्रकार नई कविता, समकालीन कविता, अकविता को अपनी लेखनी से समृद्ध करते कई साहित्यकारों से हमारा साक्षात्कार होता है। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका न्यू वे स्टडी चैनल पे। देखिए, आज का जो हमारा वीडियो है एक संक्षिप्त वीडियो है। साहित्य को हम एक संक्षिप्त तरीके से और एक रेखा चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। इससे जब आप विस्तार से पढ़ेंगे तो आपको सुविधा रहेगी। ये संक्षिप्त में हम अब बता रहे हैं। आने वाली वीडियो में हर एक टॉपिक का, हर एक हर एक जो कालखंड है उसका विस्तार से वीडियो बनाया जाएगा। तो ये सिर्फ हम आपको समझाने के लिए, आपके सामने एक साहित्य की रूपरेखा बनाने के लिए हमने आज ये वीडियो बनाया है। देखिए, हिंदी साहित्य रूपी जो विशाल वृक्ष है उसकी अपनी अनेक विशेषताएं हैं, ये हम सभी जानते हैं। और हजारों सालों से हिंदी भाषा व साहित्य प्रेमियों को वो श्रेष्ठ ज्ञान प्रदान करता हुआ आ रहा है, जो निरंतर जिसका क्रम आज भी जारी है। ठीक है, अब आदिकालीन जो उसका समय है, आदिकालीन रूपी जो जड़ें हैं उसकी, जिसको हम आदिकाल को हम जड़ों के रूप में मान के चलते हैं, तो वहाँ पर उस वृक्ष में तीन तरह का साहित्य हमें देखने को मिलता है, जिसको जिसको तीन तरह के साहित्य हमें देखने को मिलता है। इसमें धर्माश्रित, राज्याश्रित और एक है लौकिक साहित्य। अब अब इसमें जो धर्माश्रित साहित्य है उसमें हमें उसमें हमें सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य और नाथ साहित्य, ये तीनों साहित्य हैं। अब देखिए, आदिकाल का जो समय है, आदिकाल का समय है आठवीं शती, ठीक है, और इसको सात सौ उनसत्तर ईस्वी से चौदह सौ अट्ठारह ईस्वी तक का है। रामचंद्र शुक्ल ने एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर इसका समय बताया है।
अगर हम धर्म आश्रित धर्माश्रित ग्रंथों की बात करें, साहित्य की बात करें, तो सबसे पहला नाम आता है सिद्ध साहित्य का। अब देखिए, सिद्ध साहित्य ये वही समय था मित्रों जब पूर्वी क्षेत्र, भारत के पूर्वी क्षेत्र में सिद्धों के द्वारा बौद्ध धर्म, सहज मार्ग, वज्रयान तत्व का प्रचार प्रसार किया जा रहा था। पंचमकार की साधना पर इन्होंने बल दिया है और इनका जो साहित्य है, इन्होंने जो प्रचार प्रसार किया वो जनभाषा में किया है, ठीक है। अब देखिए, चौरासी सिद्ध प्रसिद्ध हैं, चौरासी सिद्धों का नाम आता है, तो इनमें से चौरासी सिद्ध का नाम हमेशा हर साहित्य में उल्लेखित है। तो चौरासी सिद्धों में से हमने यहाँ प्रमुख प्रमुख शिष्य लिए हैं, मतलब सिद्ध लिए हैं। उनमें सबसे पहले है सरहपा, सात सौ उनसत्तर ईस्वी। सरहपा वही हैं जब से हिंदी साहित्य का प्रारंभ मानते हैं, यानी सरहपा प्रथम कवि हैं, हिंदी साहित्य के प्रथम कवि सरहपा है। इनका समय आठवीं शती है, जहाँ से हम हिंदी साहित्य का प्रारंभ मानते हैं। अब देखिए, सरहपा को हिंदी का प्रथम कवि मानने के पीछे दो कारण हैं, एक तो इनकी भाषा और इनका दूसरा इनके भाव और शिल्प। जो सबसे पहला कारण है इनकी भाषा, तो सरहपा की भाषा में उत्तर अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के दर्शन हमें होते हैं और इनके जो शिल्प और इनका भाव, जो इनके भाव और शिल्प हैं उसमें भक्ति काल के बीजांकुर उपस्थित हैं, ठीक है। और इसका जो प्रमाण, सबसे बड़ा प्रमाण है इनका दोहा कोश, इनका जो ग्रंथ है, इनका, इनके द्वारा रचित जो रचना जिसको हम कहते हैं दोहा कोश है। अब देखिए उसमें क्या है कि इनकी जो भाषा और शिल्प में उपदेशात्मक शैली है, खंडन मंडन की प्रवृत्ति है। इन्होंने बाह्य आडंबरों का खंडन किया है, अपने मत का मंडन किया है, सहज साधना पर इन्होंने बल दिया है, रहस्यात्मकता है, प्रतीकात्मक शैली है, मुक्तक काव्य है इनके, और दोहा चर्या गीत है। इसके अलावा देखिए दूसरे नंबर पे अगर आते हैं शबरपा, इनका समय है सात सौ अस्सी ईस्वी। शबरपा, इनकी पुस्तक चर्या, चर्यापद है, लुईपा है, इसके अलावा डोम्बिपा है। डोम्बिपा का समय 840 ईस्वी है। अब डोम्बिपा द्वारा रचित ग्रंथों में डोम्बी गीतिका है, योगचर्या है, अक्षर द्विकोपदेश है। इसी प्रकार कड़प्पा है जिनका समय 820 ईस्वी है, कुकरीपा है। तो मित्रों ये सभी सिद्ध हैं जो जिनका साहित्य को आधार मानकर हम कहते हैं कि हिंदी साहित्य का प्रारंभ हम सिद्धों से मानते हैं। धर्माश्रित साहित्य के अंदर दूसरे नंबर पे आता है जैन साहित्य। अब जो जैन साहित्य है यह जिस प्रकार पूर्व के अंदर सिद्धों ने प्रचार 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 प्रसार किया, सिद्धों का जो केंद्र रहा, सिद्धों का साहित्य का जहाँ प्रमुख रूप से जिनका वर्चस्व रहा वो था भारत का पूर्वी क्षेत्र। जबकि पश्चिम क्षेत्र में जैन साधुओं द्वारा, पश्चिमी क्षेत्र में जैन साधुओं के द्वारा आचार, रास, फागु और चरित्र जो इनकी शैलियाँ हैं उनके अंदर जैन साहित्य का इन्होंने प्रचार प्रसार किया। जहाँ हमें जैन साहित्य का दर्शन मिलता है वो क्षेत्र था पश्चिमी क्षेत्र भारत का। तो इसमें जो सबसे प्रमुख है वो है देवसेन।
देवसेन कृत जिनको प्रथम, जो प्रथम है जैन साहित्य के, वो है देवसेन। देवसेन कृत श्रावकाचार 933 ईस्वी। अब मित्रों, ये जो देवसेन कृत श्रावकाचार है, श्रावकाचार को हिंदी साहित्य की प्रथम रचना माना जाता है, ठीक है। और और ये जैन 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 कवि हैं, देवसेन जैन कवि है, ठीक है। इसी प्रकार शालिभद्र सूरीकृत भारतेश्वर बाहुबली रास ग्यारह सौ चौरासी, ठीक है, इसका समय ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी है। अब देखिए, ये जो भारतेश्वर बाहुबली रास है, इसको मुनि जिन विजय ने जैन साहित्य की रास परंपरा का प्रथम ग्रंथ माना है। इसी प्रकार आसगुकृत चंदनबाला रास बारह सौ ईस्वी, जैन धर्म सूरीकृत स्थूलिभद्र रास नौ बारह सौ बारह सौ नौ ईस्वी, विजयसेन विजयसेन कृत जो विजयसेन सूरीकृत रेवती गिरिरास बारह सौ इकतीस ईस्वी, सुमति गणीकृत नेमिनाथ रास बारह सौ तेरह ईस्वी। तो ये सभी जो ग्रंथ हैं ये जैन साहित्य के अंदर आते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है नाथ साहित्य। धर्माश्रित साहित्य में जो तीसरे नंबर पे आता है नाथ साहित्य आता है। अब नाथ साहित्य में जिसमें सिद्धों की वाम मार्गी भोग प्रधान जो योग साधना का विरोध किया है इन्होंने, नाथों ने, जो जो कि सिद्ध साहित्य के अंदर एक विकृति आ जाती है, सिद्धों में एक विकृति आ जाती है, तो वो भोग साधना का इन्होंने नाथों ने विरोध किया है। इन्होंने हठ योग साधना पर बल दिया है, यानी कि इंगला और पीड़ा नाड़ी के जो सम अवस्था में लाकर कुंडलिनी जागरण करने पर इन्होंने बल दिया है और इन्होंने भोग का तिरस्कार किया है, योग साधना पर बल दिया है मित्रों। इसके अलावा इंद्रिय संयम पर इन्होंने बल दिया है। और आप जानते होंगे कि जो नाथ हैं उनके आदि गुरु शिव हैं, ठीक है। और नाथों में जैसे सिद्धों में जैसे चौरासी सिद्ध प्रसिद्ध थे, उसी प्रकार नाथों में नौ नाथ प्रसिद्ध हैं। मच्छिंद्रनाथ जो कि सिद्ध भी कहे जाते हैं और नाथ भी कहे जाते हैं, इनको सिद्धों में भी गिना जाता है। इसके अलावा देखिए एक गोरखनाथ है, गोरखनाथ का गोरखनाथ को नाथ संप्रदाय का प्रवर्तक या आरंभकर्ता माना जाता है। इसके अलावा है चौरंगीनाथ, गोपीचंद, चूर्णकरनाथ, भरथरी, इसके अलावा जलंधरी पाव। तो इस प्रकार से ये जो नाथ हैं ये प्रमुख जो प्रमुख प्रमुख नाथों का हमने यहाँ वर्णन किया है। आगे हम बात करेंगे राज राजाश्रित काव्यों में। राज राजाश्रित काव्य में हम संपूर्ण रासो ग्रंथों को, रासो काव्यों को देखते हैं, जिसमें राजाओं की वीरता, युद्ध वर्णन, वियोग, संयोग, श्रृंगार, राजाओं के चरित्र चित्रण, प्रशंसा आदि आदि को देखने को हमें ये मिलता है इसमें। अब देखिए इसमें जो प्रमुख ग्रंथ हैं इसमें जो पहला ग्रंथ है दलपत विजयकृत खुमान रासो नवी शती। दूसरा ग्रंथ है नरपति नाहलकृत बिसलदेव रासो, शारंगधर कृत हमीर रासो, जगनिकृत परमाल रासो जिसको आल्हा खंड आल्हा खंड भी कहा जाता है, चंद्रबरदाई कृत पृथ्वीराज रासो। देखिए पृथ्वीराज रासो के ऊपर उसकी प्रमाणिकता और अप्रमाणिकता को लेकर बहुत से विद्वानों में आपसी मतभेद हैं इस इस ग्रंथ को लेकर। इस सब के अलावा जो स्वच्छंद रूप से रचित साहित्य है जिसको हम लौकिक साहित्य की श्रेणी में रखते हैं, जो न तो धर्माश्रित था न ही राज्याश्रित था। इसमें सबसे पहला नाम आता है कुशल राय कृत ढोला मारूरा दूहा। देखिए ये जो ग्रंथ है ये लोक भाषा में रचित है और इससे आदिकालीन श्रृंगार काव्य परंपरा की महत्वपूर्ण कड़ी माना जाता है ढोला मारूरा दोहा को। इसके अलावा देखिए इसके अलावा हैं भट्ट केदार कृत जयचंद्र प्रकाश और जय मयंक जस चंद्रिका, वसंत विलास, खुसरो की पहेलियाँ और मुकरियाँ आदि, ये ये सभी जो हैं ये लौकिक साहित्य की श्रेणी में रखे जाते हैं। इसके अलावा गद्य साहित्य भी रचा गया है आदिकाल के अंदर। तो गद्य साहित्य में मुख्य रूप से इसमें जो गद्य साहित्य है इसमें रोड़ा कविकृत राउल वेल हैं। इसके अलावा दामोदर शर्माकृत उक्ति व्यक्ति प्रकरण है। मैथिली जो मैथिली कवि हैं ज्योतिरीश्वर ठाकुर कृत वर्ण रत्नाकर हैं। इस प्रकार ये जो है ये हम अलग अलग श्रेणी जैसे धर्माश्रित, राज्याश्रित, लौकिक अलग अलग श्रेणियों में आदिकाल में हिंदी साहित्य रचा गया था। अब देखिए मित्रों, इसी आदिकाल में दो भाषाओं की समानांतर रचना प्रक्रिया को भी हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। एक तो था अपभ्रंश, शुद्ध साहित्यिक अपभ्रंश, दूसरा था उत्तर अपभ्रंश पुरानी हिंदी जो कि हिंदी का प्रारंभिक रूप था। तो और आ, हम हम जिस हिंदी साहित्य के आरंभ की बात करते हैं उसका सीधा सा संबंध हिंदी भाषा के आरंभ से जुड़ा हुआ है, ये हम समझते हैं अच्छी तरह से और यह हम सभी जानते हैं अच्छी तरह से, ठीक है। और हिंदी भाषा का जो विकास है एक जनभाषा के रूप में हुआ, ये भी हम सब जानते हैं। तो देखिए हिंदी का जो हिंदी के बारे में जो प्रारंभिक हिंदी है, उत्तर अपभ्रंश है और पुरानी हिंदी है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि अपभ्रंश में शब्दों के तद्भव रूपों के प्रयोग की प्रवृत्ति थी, ठीक है। और किंतु इसमें उसमें जब तत्सम रूपों के प्रयोग की प्रवृत्ति का विकास होने लगा तब एक नई भाषा का रूप उभर कर सामने आया जिसे हम हिंदी कहते हैं। बिल्कुल सही है, तत्सम शब्द हिंदी के ही हिंदी की ही विशेषता है एक तरह से, जो अभी तक भी हम हिंदी में देखते हैं।
और इस इस समय यानी आदिकाल में दो या दो से अधिक भाषाओं में रचना करने की भी प्रवृत्ति को हम देख सकते हैं मित्रों। और जिसका प्रमाण जो है विद्यापति की, विद्यापति का साहित्य है। मतलब कि एक कवि अगर अपभ्रंश में भी साहित्य रच रहा है तो वो उत्तर अपभ्रंश और पुरानी हिंदी यानी हिंदी में भी साहित्य रच रहा है। तो विद्यापति का जो साहित्य है इसका प्रमाण है। इसके अलावा देखिए शुक्ल जी ने प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना है, ये हम सभी जानते हैं। अब देखिए जो अपभ्रंश का जो है मूल रूप से पंद्रहवीं शताब्दी तक साहित्य की भाषा बनी रही है अपभ्रंश, परंतु इसमें होता क्या है कि आठवीं शताब्दी से ही ये अपभ्रंश जो है ना एक बोलचाल की भाषा इससे अलग हो जाती है, ठीक है, और साहित्यिक रचना का माध्यम बनती है, इसी को हम हिंदी कहते हैं, ठीक है। और शुद्ध अपभ्रंश तो होते ही हैं जो अलग तर अलग ही मतलब कि मैंने कहा जिस तरह से कि हिंदी साहित्य के प्रारंभ में हिंदी और मतलब पुरानी हिंदी उत्तर अपभ्रंश और शुद्ध साहित्यिक अपभ्रंश, इन दोनों भाषाओं का जो साहित्य समानांतर रूप से रचा जा रहा था। जब हिंदी साहित्य का हम या हिंदी भाषा का हम प्रारंभ रूप मानते हैं उस समय अपभ्रंश का साहित्य भी रचा जा रहा था। अब देखिए मित्रों, अपभ्रंश के साहित्य की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे जो प्रथम कवि हैं स्वयंभू, जो स्वयंभू है ये अपभ्रंश के साहित्य के मतलब इनके जो साहित्य में है ये शुद्ध अपभ्रंश का रूप मिलता है, शुद्ध साहित्यिक रूप जो अपभ्रंश का रूप है ये स्वयंभू के साहित्य में मिलता है। और इनका समय है सात सौ तिरासी ईस्वी। इसी प्रकार से है पुष्पदंत, इसका समय है, इनका जो समय है वह है दसवीं सदी। धनपाल, धनपाल का समय है दसवीं सदी। अब्दुल रहमान का समय है बारहवीं सदी। इसी प्रकार जीनदत्त सूरी है बारहवीं सदी के हैं। जो इंदु हैं ये भी बारहवीं, ये छठी सदी, छठी सदी के हैं। इसी प्रकार राम सिंह जो हैं वो ग्यारहवीं सदी के हैं। तो ये सभी जो हैं ये शुद्ध अपभ्रंश के अंदर जिन्होंने साहित्य रचना करी इनको अपभ्रंश के कवि हम कह सकते हैं, ये अपभ्रंश के कवि हैं। अब देखिए जो हिंदी साहित्य का जो प्रारंभ हुआ था उसके आदिकाल में जो उपलब्ध हमें साहित्य मिला था, आदिकाल में उपलब्ध रचनाएं रचनाएं मिली थी, जो सामग्री हमें मिली थी, उसका हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो है अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना है, जिन जो अपभ्रंश भाषा से जो प्रभावित थी, जिनमें हम अपभ्रंश भाषा का रूप देख सकते हैं, जिसमें ज़्यादातर अपभ्रंश भाषा का रूप है। एक तो है सिद्ध साहित्य, ठीक है। उसके बाद में आता है श्रावकाचार्य जैन साहित्य। नाथ साहित्य को हम अपभ्रंश प्रभावित मान सकते हैं। राउल वेल गद्य पद जो है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण है, इसके अलावा है ये वाली भारतेश्वर बाहुबली रास है, हमीर रासो हैं, वर्ण रत्नाकर गद्य है। ये सभी रचनाएं अपभ्रंश प्रभावित है, मतलब इसमें अपभ्रंश भाषा का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है।
अब दूसरी है अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी रचना है, जिनमें अपभ्रंश का प्रभाव कम था, प्रभावित तो थी पर बहुत कम था, उसमें उत्तर अपभ्रंश या पुराने हिंदी का जो रूप है वो देखा जा सकता है, जहाँ से हिंदी को हम देखते हैं कि यहाँ से हिंदी साहित्य का प्रारंभ हुआ है। इसमें सब, सब सबसे पहली जो रचना है वो है खुमान रासो, ढोला मारूरा दूहा, बिसलदेव रासो, पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो, जयचंद प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, चंदनबाला रास, रेवती गिरी रेवंती गिरी रास, स्थूलीभद्र रास, नेमिनाथ रास, वसंत विलास और खुसरो की पहेलियाँ। तो ये सभी जो रचनाएं हैं ये अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी की रचनाएं हम इनको मान सकते हैं। इसके अलावा देखिए ये जो वीडियो है ये संक्षिप्त में है, बहुत संक्षिप्त में, एक रूपरेखा बनाने के लिए आपके सामने ये वीडियो बनाया गया है। हर एक जो कालखंड है हिंदी साहित्य का उसका विस्तार से वीडियो बनाया जाएगा। हर रचनाकार की रचनाओं के बारे में हम चर्चा करेंगे, हिंदी साहित्य के हर कालखंड की हम विस्तार से चर्चा करेंगे और इसके अलावा हिंदी से संबंधित जितनी भी अलग-अलग तरह की विशेषताएं हैं उनकी हम चर्चा करेंगे विस्तार से। तो ये हम एक रूपरेखा रूपरेखा बनाने के लिए इसका हमने आज वीडियो बनाया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें लाइक और कमेंट करके बताइएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।